जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं नवंबर माह के पहले सप्ताह के सिंह राशिफल के बारे में। सिंह राशि के लोगों के लिए तीन नवंबर से आठ नवंबर तक का समय कैसा रहेगा और इन दिनों में कौन से ग्रह नक्षत्र होंगे, क्या शुभ योग होंगे और उनका प्रभाव आपकी दिनचर्या पर किस तरह से होगा, जानेंगे सब कुछ इस वीडियो में हम विस्तार से। वैसे भी ये जो सप्ताह है ये त्योहारों का सप्ताह है। इस सप्ताह में दो दो बड़े ही अच्छे पर्व आने वाले हैं और ग्रहों की जो स्थितियां होंगी वो आपके जीवन में क्या लेकर आएंगी, चलिए विस्तार से जानते हैं। लेकिन आगे बढ़ने से पहले आपसे एक छोटा सा निवेदन है, अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो नीचे जो लाल रंग का बटन है सब्सक्राइब का, उसको दबाकर हमारे चैनल के साथ जुड़ जाएं। यहाँ आपको समय-समय पर सभी जानकारियाँ प्राप्त होती रहेंगी। तो दोस्तों, सिंह राशि की बात कर रहे हैं हम, जो कि अग्नि तत्व की राशि है, सूर्य की राशि है और राजा की तरह जिंदगी जीना बेहद पसंद करती है। तो अब इस सिंह राशि के लिए जो इन आठ नवंबर तक जो चंद्रमा की स्थिति होगी वो दसवें भाव में, ग्यारहवें भाव में और बारहवें भाव में होगी। यानी कि आपके तीन भाव सक्रिय अवस्था में होंगे। आपके कर्म का भाव, आपके लाभ का भाव और आपके खर्चे का भाव, विदेश का भाव। इन्हीं के अनुसार दिनचर्या परिवर्तित होगी। इन्हीं के अनुसार आपकी जो दिनचर्या है उसमें कई तरह के परिवर्तन देखने को मिलेंगे। तो सप्ताह की शुरुआत करते हैं दसम भाव के चंद्रमा से। चंद्रमा की स्थिति दसवें भाव में है और यहाँ राहु भी विराजमान है। तो शुरुआत आपके लिए बेहद अच्छी हो रही है। शुरुआत काफ़ी अच्छी है अपने कर्म पर ध्यान देने के लिए। आपका पारिवारिक जीवन इस दौरान काफ़ी खुशहाल रहेगा। सबसे अधिक पारिवारिक जीवन के लिए बहुत अच्छा ये समय है। घर के सभी सदस्य आपके किसी काम को सपोर्ट करते दिखाई देंगे और आपको सम्मान की प्राप्ति भी होगी। आपको अपने कार्यक्षेत्र में अच्छे फल मिलेंगे। जो आप मेहनत कर रहे हैं उस मेहनत का फल मिलेगा। हालांकि मेहनत ज़रूर बढ़ सकती है, काम का प्रेशर ज़्यादा रह सकता है। आपको अपने कार्यस्थल में लंबे संघर्ष के बाद कोई अच्छी सफलता मिलने का योग भी बना हुआ है। यानी ऐसा है कि आप काफ़ी समय से मेहनत कर रहे थे, संघर्ष कर रहे थे, तो उसका रिजल्ट अब आपको मिलने वाला है। सिंह राशि के लोग यदि इस समय महिलाओं से अच्छा व्यवहार करें तो उन्हें काफ़ी अच्छे लाभ की उम्मीदें बनती हुई दिखाई दे रही हैं। इसीलिए आपको सबसे पहले आपके अगर साथ काम करने वाले हैं, महिलाएं हैं, तो उनका सम्मान करना आप शुरू करें, क्योंकि उनके व्यवहार से काफ़ी अच्छे लाभ आपको मिल सकते हैं।
इसके बाद चंद्रमा जो है राशि परिवर्तित करेंगे और आपके लाभ भाव में आ जाएंगे। लाभ भाव में चंद्रमा की स्थिति बेहद अच्छी होगी, जो आपके अधिकारियों से आपके संबंधों को अच्छा बनाएगी। जितने भी अटके हुए काम थे वो अब आपके अटके हुए काम बनने लगेंगे, आपको फायदा होगा। धन लाभ के योग भी बनेंगे, आर्थिक जीवन में स्थिरता बन जाएगी। छुपे हुए जो विरोधी होते हैं वो भी शांत हो जाएंगे। यानी जो कुछ लोग ऐसे होते हैं जो छुप कर नुकसान पहुंचाने की कोशिश करते हैं, तो वो भी सावधान, वो भी सावधान हो जाएंगे और आपके ऊपर कोई भी ऐसा रिएक्ट नहीं करेंगे। साथ ही सिंह राशि के लोगों के लिए आमदनी के स्रोत बनने के योग बने हुए हैं। इस दौरान कुछ ऐसे योग हैं कि आमदनी के, जो आप जहाँ से आप आमदनी का जरिया जो भी आपका है उसके अलावा कुछ अन्य स्रोत बनेंगे। आपकी वाणी में सौम्यता आएगी जो बेहद काम आने वाली है। सम्मान देने से आपको सम्मान की प्राप्ति होगी। इस चीज़ को हमेशा याद रखें, अगर आप लोगों को सम्मान दोगे तो आपको सम्मान वापस मिलेगा। शिक्षा प्रतियोगिता में आपकी जय होगी। अपनी इमेज को लेकर आप काफ़ी सतर्क रहते हैं और आपकी इमेज बरकरार रहेगी। आपकी मीठी वाणी से विरोधी मुंह की खाएंगे, ऐसी स्थितियां भी निर्मित हो रही हैं। करियर में दबाव रह सकता है, काम भी रह सकता है ज़्यादा, लेकिन आप हर चीज़ को, हर परिस्थिति को आप बड़ी ही आसानी से संभाल भी पाएंगे और हर परिस्थिति में आप खुद को ढाल भी पाएंगे। तो काम के प्रेशर को ज़्यादा ना सोचते हुए बस अपनी काम पर आपको ज़्यादा ध्यान देना है। शासन प्रशासन से थोड़ा मिला जुला सहयोग रहेगा। किसी कार्य को जब आप करते हैं तो सोच समझ कर करें। अगर कोई ऐसा कार्य है जो आपको सोचने पर मजबूर करते कि आपको क्या करना चाहिए, ऐसी स्थिति में आपको थोड़ा धैर्य से काम लेना है। सरकारी नौकरी में यदि आप हैं तो प्रमोशन के लिए आप वेट कर रहे हैं तो उसमें थोड़ा विलंब ज़रूर हो सकता है, उसके लिए आपको थोड़ा सा वेट ज़रूर करना पड़ेगा अभी, क्योंकि प्रमोशन का अभी योग नहीं है। हालांकि लाभ के बहुत अच्छे योग हैं, लाभ आपको अच्छे मिलेंगे अपने काम के, लेकिन प्रमोशन के लिए थोड़ा सा आपको काम वेट करना पड़ेगा। धन लाभ होगा जिससे आर्थिक स्थिति में सुधार होगा। इस दौरान आपके विरोधी शांत रहेंगे। अगर आपको गुस्सा आता है, क्रोध आता है, तो उस पर आपको काबू रखना है, क्योंकि गुस्सा कामों को बिगाड़ देता है। उस समय आपको थोड़ा धैर्य रखना है। सेहत को उत्तम बनाए रखने के लिए खान पान पर ध्यान दें और फिजूल खर्ची करने से बचें। इस राशि के जो सिंगल लोग हैं, उन सिंगल लोगों के लिए यहाँ अच्छे विवाह प्रस्ताव की जो सौगात है वो मिलने वाली है। यानी विवाह प्रस्ताव आ सकते हैं, शादी पक्की हो सकती है। अगर आप प्रेम जीवन में हैं तो उनके लिए प्रेम जीवन का भी योग जो है काफ़ी अच्छा बना हुआ है। अब सप्ताह का अंत जो है, चंद्रदेव आपके लगन में रहेंगे, यानी चंद्र की जो स्थिति होगी वो काफ़ी अच्छी होगी, जिससे मानसिक समस्याएं दूर होंगी, आप अपने गुस्से पर काबू भी रख पाएंगे और ये जो स्थिति होगी ये जीवन की हर चुनौती को आप आसानी से सामना कर सकते हैं। सेहत का ज़रूर ध्यान रखना है। खर्चे के योग भी बन रहे हैं, अनचाहे खर्चे हो सकते हैं, अनचाही यात्रा के योग भी बने हुए हैं, अनचाही यात्रा भी हो सकती है। इस दौरान गृहस्थ जीवन में थोड़ी सी सावधानी आपको ज़रूर रखनी होगी, लेकिन परिवार के ही किसी सदस्य के द्वारा, किसी वरिष्ठ सदस्य के द्वारा आपकी जो स्थितियां हैं वो फिर से अच्छी होती हुई नजर आएंगी। आपको इस समय आप कुल मिलाकर अपना प्रयास, परिश्रम और विवेक का उपयोग जो होगा वो आपके लिए हर काम को सार्थक बनाएगा। देखिए, एक बात तो तय है कि सिंह राशि के लोगों के लिए इस सप्ताह में ऐसी स्थितियां हो सकती हैं कि पांचों उंगलियां घी में और सर कड़ाही में, ये जो कहावत होती है ये साबित आपके ऊपर हो सकती है। यानी करियर में, कारोबार में सफलता के योग हैं, कहीं से अचानक धन प्राप्ति के योग हैं, कोई नई साझेदारी आरंभ करने के योग हैं, विदेश से जुड़े कारोबार करने वालों को लाभ होने के योग हैं और योजनाबद्ध काम तरी-, करने के तरीके से ही ये सभी काम आपके बनने वाले हैं। अपनी कंपटीटर्स को आप पीछे छोड़ने वाले हैं। विद्यार्थियों के लिए भी समय जो है काफ़ी अनुकूल रहेगा। बस सप्ताह का जो अंतिम समय है उसमें आपको थोड़ा सा ध्यान रखना होगा। बाकी ये समय प्रेम जीवन के लिए ठीक-ठाक है, दाम्पत्य जीवन के लिए भी ठीक-ठाक है और पारिवारिक जीवन के लिए भी। इस दौरान चार नवंबर का जो दिन है वो करवा चौथ का पर्व है। महिलाओं के लिए एक बहुत बड़ा पर्व होता है। अपने लंबी, अपने पति की लंबी आयु के लिए व्रत किया जाता है। तो आप सभी को, जितनी भी महिलाएं हैं, आप सभी को करवा चौथ की हार्दिक शुभकामनाएं। और आठ नवंबर को अहोई अष्टमी का व्रत है, जो संतान प्राप्ति के लिए, संतान के स्वास्थ्य के लिए, संतान के लिए ये व्रत किया जाता है। तो इन दोनों ही त्योहारों की आपको बहुत बहुत शुभकामनाएं। इस सप्ताह में आप उपाय के लिए सूर्य भगवान को गेहूं डालकर जल अर्पित करें, यानी एक लोटा लें, उसमें जल लें और थोड़े से गेहूं उसमें डाल लें। गेहूं नहीं है तो आप चावल डाल सकते हैं और तब आप सूर्यदेव को अर्पित करें तो पूरा सप्ताह आपके लिए बहुत अच्छा होगा। साथ ही चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें।